आज मैं आपके सामने बेकिंग होल चिकन विद राइ स्टॉफिंग एंड वेजिटेबल बनाने जा रही हूं ये मैंने पेश त्यार किया है इसमें मैं एक टेबल स्पून लसन एक टेबल स्पून अद्रक और दो टेबल स्पून तंदूरी मिसाला 1 टेबल स्पून सुर्ख मिर्चे 1 टेबल स्पून आलिव ऑईल 1 टी स्पून सरसों का तेल यानी मस्टर्ड आयल 1 टेबल स्पून लेमन जूस अब इन थे अंतमाम चीज़ों को सिर्के के साथ थोड़ा-थोड़ा सिर्का डाल के कि इसका मिक्स्चर त्यार करना है बिल्कुल इस तरह का यह चिकन को हमने स्किन के साथ ले लिया और फिर इसकी स्किन को अटाके इसको यहां से मैंने इसके साथ इसको एकर्स लगाए हैं यह मैंने कवर कर लिये तो अब एक दिन के लिए मैंने मैं इसको फ्रीद में राख रही हैं यह मसाला लगके त्यार हो गया है यह देखिए इस तरह अंदर बहगा प्रुम इस इस साइट पर टांगयों नहीं, और इक लिए प्रमे, मैरिनीक और इस चुछ मने इन्थ यह चुछ दाद प्रूड़ केद हैं. है कि यह हमने आलो जो बाई किये थे एक मिनट के लिए यह हमने यह पानी इनसे निए था दो आलो थे और यह दो छोटी गाजरे एक टमाटर है इन्हें अबने गोल-गोल काट लिया है यह दो चोटे प्याज हैं इनको भी गोल-गोल काट लिया और ये हरी मिर्चे हैं तो अब हिंड में हम एक टी स्पून है ये डालेंगे एक टी स्पून हम इसमें तंदूरी मसाला और एक टी स्पून इसमें चाट मसाला मिक्स करेंगे और ये एक लेमन हाफ लेमन में लिए इस पर स्क्वीज करेंगे अब हम इसको इसको अपर से ठाके तो इसको मिक्स करेंगे और इसको फिर हम छोड़ देंगे फ्रिज में तीन आवर के लिए ये राइस बिल्कुल बन के त्यार है और ये देखें दाना दाना अलग है इसके लिए आपको एक में टिप देती चलूँ के राइस जब भी बनाएं दो गेंटे पहले उसको भगो के रखें पानी में और फिर उससे कुक करें और आप मैंने अभी अभी कुक किया है अब मैं चैनी जराइस बनाना स्टार्ट करने लगी हूँ तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें मैं क्या-क्या एड़ कर रही हूँ यह कैबेज है यह चिकन है जिसमें मैंने फाइप मिनट के लिए नमक और पानी में गलाखे रेड़ी कर लिया है यह शिमला मिर्चे हैं और यह हरी मिर्चे यह गाजर लसन प्यास और हरा प्यास स्प्रिंग उनियन और यह सोया सास अजीनो मोतू और यह फोर एग्स हैं जि आप सबसे पहले हम यह बनाते हैं यह सबसे पहले मैंने इसमें पैन में आइल डाला है तू टेबल स्पून और अब इसमें मैं यह गरम हो चुका है अब इसमें मैं एक्स एड़ करती हूं यह मैंने एक्स एड़ कर दी है इसमें और इसको बस रंबल डंबल बनाना है जोके हमने राइस में शामिल करने हैं सबसे पहले यह बना लेंगे फिर स्टार्ट करेंगे हम राइस बनाना है यह रंबल डंबल हम सबसे पहले बना रहे हैं और इसके बाद फिर हम बाकी कुटिंग शुरू करेंगे आप पैन ऐसा यूज़ करें जिसमें वो अंडा नीचे चिपके ला यह रेडी हो चुक है इसको हम साइट पर करते हैं यह अब आइसर में इसमें मैंने यूज़ आपका दिये अब इसको गोल्डन ब्राउं करेंगे आपने इसके विए बिसमी डाल देते हैं इसके आपके नहाँ आपके नहाँ आपके नहाँ देते हैं आपवां आपके ऴक वके नहाँ आपके विपके दश पर स्मेचतundo 15 जखी लो चीडियए के एसे एक देख आदिए ऑराचिए ए्यद्ग जिएरेगासि करिए औरेजिये वे एककिखूने लड़ाचिए एकी लिए्ग कारओ शुछूरादी करिएए एकारणी क्कारणीख ह एक्षूरादी करिए जेखर एकारणी इन हमे एके एकशध नचिम आपस्पल में आपस्में, एडिमने झापट स्वेया सास एग करतें और साथ ही यह रंबल देंगे कर दो कि अधिक वेटेबल को ज्यादा गलाना नहीं है आप चाहें तो आप इसमें और अपनी अपसान की वेटेबल भी डाल सकते हैं जो चीज नहीं अच्छी लगती इसको किप्टी कर सकते हैं यह अब रेडी हैं अब मैं इसमें राइस सेट करने लगी हूँ राइस मेरे नमक डाल के त्यार की होगी अब अब मैं इसमेर सेट कर दिन अब इसमेर सेट कर दिन अब ग्ट्राइश हैं उगी झाल सकती और वे पहला है अब इनको हम 5 मिनटे लिए हलकी आँच पर दम पर लगाते हैं और 5 मिनटे बाद हम फिर चेक करते हैं अब 5 मिनट हो चुके हैं अब इन हम इसी चेक करते हैं और यह दियांत यह देखिए कि मिल्कुल सिघ्च करते हैं आफ हम इसको चिकन में इसकी स्टफिंग करते हैं है ऐस हम इस देखे वेज़ेबल जो मैंने थी आवर पहले सीजन करके फीज में रखे थे रडी हो चुकियां तो अब हम इसके लिए इस पे पहले आइस्प्रेय करेंगे, आइस्प्रेय, और फिर इनको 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 सारे पैन में फिला देंगे यह मैंने इसमें सारा फिला दिया, आब इसके इसको थोड़ा सा सप्रेय उपर से भी करेंगे और अब हम चिकन में राइस एड़ करते हैं, चिकन मैं नेट होके रेडियो चुका है, जो कि मैं इन 24 आवर के लिए फेज में रखा था मसाले लगा के, तो अब हम इसमें राइस की स्टफिंग करते हैं और वो मेरे हाथों से करूँगी उपके हाथों से इली हो जाएगी, इस स्टफिंग हम करेंगे इसको अच्छी तरह अंदर तक जाएं यह चिकन की स्टफिंग हो चुकी है, इसको मैंने खूब दबा दबा के राइसिस के अंदर डाले हैं और आप इसकी लेग्स को मैंना ऐसे करके धागे की मदद से बांदोंगी यह स्टफिंग हो चुकी है मैंने धागे से इसको यह कस के दिर से बांदी है कि स्टफिंग बाई लाए और अब हम इसको इसपे रखते हैं ऐसे और थोड़ा सा यह चिकन का थोड़ा सा मिसाला था यह मैं उसकी ऊपर डाल देती हूं और थोड़ा से लेमन स्क्वीज करते हैं इसपे तो रवर करते हैं इससी जादे मजिक हो जाएगा अब ऑवन जो है वो टूफिफ्टी डिग्री पे रेडी हो चुक है मैंने पहले से आन कर दिया था अब हम इसको उसमें रखते हैं यह चिकन पर थोड़ा सा आइल का स्प्रेय कर देते हैं और इसको रखते हैं अब हम इसको 25 मिनट के लिए एक साइट से रखते हैं फिर पलट के 25 मिनट के लिए दूसरी साइट से रखेंगेंगे यह 25 मिनट हो चुके हैं तो अब मैंने इसकी साइट चेंज कर दिया है तो अब 25 मिनट के बाद चेप करते हैं यह 5 मिनट के लिए मैंने साइट चेंज कर दिया रख है बस्ते करीबन रेडी है की मैंने यहाँ से इसे अब मैं आपको इसको करके बतातीं कैसा बने बहुत अच्छा बंद के त्यार हो गया है और बहुत अच्छी बेक हो गया है और बहुत टेस्टी दिख रहा है अब मैं आपको टेस्ट करके बताती हूं बहुत अच्छा बनाएं बहुत टेस्टी है आप भी बनाएं और इंजाए करें और दौाओं में याद रखिएगा अल्ला आफिज और जाते चाते में आपसे एक बात कहती चलूं जिसने सुख में रब का शुकर अदा किया उसने दुख में अपने रब को अपने साथ पाया